हे गाइस, स्वागत है मेरे channel intraday guide Shivansh Bhasin पे। सो गाइस, अब हम देखेंगे कि थर्टीएथ ऑफ जुलाई को हमें क्या स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि ट्वेंटी नाइन्थ को जब मंडे को मार्केट ओपन हुई है, जिस टाइम मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, गाइस आप देख सकते हैं कि मार्केट में एक सडन फॉल आया। हमने देखा कि जो nifty है वो सडनली बहुत तेज़ी से नीचे गिरा और हमने देखा कि लोअर लेवल से रिकवरी आई। गाइस लोअर लेवल से जो रिकवरी आई है, जहाँ पर उसने सपोर्ट लिया, जहाँ पर nifty का लो था वहाँ से उसने बाउंस क्यों करा, वहाँ पर ऐसा अहम सपोर्ट क्या था और पर्टिकुलर nifty में कोई पैटर्न डेवलप हुआ है, वो क्या पैटर्न था। सो आप मेरी वीडियो जाके देख सकते हैं nifty banknifty के एनालिसिस के ऊपर, जो मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक डाल दिया है, जाके आप उसे क्लिक करेंगे nifty banknifty analysis, तो आप जाके देख लेंगे। फॉरवर्ड करेंगे वीडियो को तो आपको आखिरी में दिख जाएगा, जाके उसे ध्यान से ज़रूर देखिएगा। गाइस उसके अगर अलावा कोई हम देखते हैं कि सिचुएशन होती तो मैं आपके लिए नया nifty banknifty की वीडियो अपलोड करता, पर जब तक वो मैंने आपको जो सिखा रखा है उस nifty banknifty के अंदर जो बता रखा है, जब तक उसके बिहाफ ट्रेड कर रहा है, उसकी तरीके से ट्रेड कर रहा है, तब तक मुझे कोई नई वीडियो बनाने की इंपॉर्टेंस नहीं लगी। गाइस दूसरी इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि जो भी मैं आपको ये कॉल्स प्रोवाइड कराता हूँ, जो भी मैं वीडियोज़ में आपको स्टॉक्स प्रोवाइड कराता हूँ या आपको टेक्निकल एनालिसिस दिखाता हूँ, गाइस उस पर मेरी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं होती है। मैं आपको पर्सनली नहीं बोल रहा ना मैं आपको प्रेशर कर रहा हूँ कि आप बाय या सेल करिए या मेरे स्टॉक्स पे ट्रेड करिए। सो गाइस अगर आपको उन स्टॉक्स में आप खुद ट्रेड करते हैं, अगर आपको प्रॉफिट होता है तो उस पर भी मेरा कोई शेयर नहीं होता, और अगर आपको लॉस होता है तो उस पर भी मेरा कोई शेयर नहीं होता। सो गाइस ये मैं सिर्फ एक एजुकेशनल पर्पज से वीडियोस बना रहा हूँ। अगर आप लोग मुझे कॉल या अगर आप लोग मुझे टेक्स्ट करके बोलेंगे कि हम ये शेयर खरीद लें, आपकी ये शेयर खरीद लें, सो गाइस मैं उसमें ज़्यादा रिस्पॉन्ड नहीं कर पाऊँगा। पर मैं आपको सलाह यही दूंगा, अगर आप मुझे फ़ोन करके बोलेंगे कि आपने बाय की रिकमेंडेशन दी है इस पर्टिकुलर स्टॉक पे, तो मैं आपको भी बाय की रिकमेंडेशन ही दूंगा। पर आप अपने एक एडवाइज़र से सलाह लेकर या अपना खुद का यूज़ करके आप दिमाग, तो आप तभी उस पर्टिकुलर स्टॉक को बाय करिएगा। अब बढ़ते स्टॉक्स की तरफ। ट्यूसडे के सेशन में किस तरीके से हमें ट्रेड लेना है, उस पर पर्टिकुलर स्टॉक जो है वो है माइंट्री। बाय करने की सलाह दी जाएगी, सेवन जीरो टू के अबव बाय करना है। Seven zero nine seven fifteen तक के टारगेट्स मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ माइंट्री के अंदर। Stop loss six ninety two का आपको मेंटेन करना है। टोरेंट पावर सेल करने की सलाह दी जाएगी, सिक्सटीन फोर्टी नाइन के नीचे आपको सेल करना है। सिक्सटीन फोर्टीन सिक्सटीन थर्टी फोर का टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं टोरेंट फार्मा के अंदर। स्टॉप लॉस आपको जो मेंटेन करके रखना पड़ेगा guys one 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 six six two का आपको मेंटेन करना पड़ेगा स्टॉक के अंदर। यूनियन बैंक बाय करने की सलाह दी जाएगी, seventy one point eight seventy three point five तक के टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस सिक्सटी एट का आपको मेंटेन करना पड़ेगा। करंट लेवल जो कि अभी चल रहा है वो सेवेंटी चल रहा है।
गोदरेज इंडिया बाय करने की सलाह दी जाएगी। फोर फिफ्टी करंट मार्केट प्राइस है। मैं आपको सलाह यही दूंगा कि चार सौ पचास के ऊपर थोड़ी देर सस्टेन करे तो जाके बाय करिए गाइस। टारगेट जो मैं आपसे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ four fifty four, four fifty nine तक के एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। स्टॉप लॉस आपको जो मेंटेन करना है guys four four six point eight तक के आप मेंटेन करके रख सकते हैं। कैस्ट्रॉल इंडिया हमने देखा कि इसमें आखिरी में मुझे लगा ओपन इंटरेस्ट सका था, जुड़ा था लास्ट आर्ली में, और हमने देखा कि इसमें एक मूवमेंट आई, अपने लो से रिकवर करने की कोशिश करी। और गाइज अगर मैं बात करूँ तो ये इक्यावन वीक्स लो की तरफ ये चल रहा है। इसका इक्यावन वीक अगर हम लो देखेंगे सो वन ट्वेंटी वन के आसपास है। सो मुझे लगता है कि शायद इसमें थोड़ी बहुत रिकवरी आ रही है और मैं आपसे सलाह यही दूंगा कि आप इसमें फ्रेश बाय बना सकते हैं, पर for a target of max to max one forty या वन फोर्टी फाइव, उसके ऊपर आपको स्ट्रेट में नहीं रहना, वहाँ पर एग्जिट कर सकते हैं और शॉर्ट पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं, क्योंकि मुझे नहीं लगता अभी ये और हायर लेवल्स दिखा सकता है, पर ये थोड़ा एक बाउंस देगा क्योंकि ये बहुत लोअर लेवल्स में इतने टाइम से ट्रेड कर रहा हूँ। जिस तरीके से ओपन इंटरेस्ट अर्ली चार्ट में इसमें देखने को मिला, मुझे लगता है कि ये कल बाय का काउंटर बन सकता है। वन ट्वेंटी एट के ऊपर सस्टेन करे बाय करिए। One thirty one, one thirty four तक इट्स टारगेट्स हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस आपको वन ट्वेंटी फोर का मेंटेन करना पड़ेगा। गाइस इंपॉर्टेंट बात मैं आपको और बताना चाहूँगा कि जो भी मैं आपको ये स्टॉक्स देता हूँ या पर्टिकुलर मैं आपको स्टॉक्स को रिकमेंड कर रहा हूँ बाय करने के लिए, और जब मार्केट ओपन होती है तो मैं आपको सलाह दूंगा कि आप तुरंत बाय मत करिए। अगर मैं आपको दे रहा हूँ कि करेक्ट आपको मैं दे रहा हूँ वन ट्वेंटी एट का अबव आपको इसके बाय करना है, आपने देखा मार्केट ओपन हुई है कि वो तुरंत वन ट्वेंटी एट आ गया और उसके ऊपर खुल रहा है, आपने बाय कर लिया, अचानक वो स्टॉक नीचे आ गया, आपको स्टॉप लॉस हिट हो सकता है। सलाह ये दी जाएगी पंद्रह बीस मिनट मार्केट को स्टेबल होने दीजिए, तब अगर आपको मेरे ट्रेड्स में लग रहा है कि हाँ अब एंटर कर सकते हैं, तब जाके अब एंटर करिए। कोई रश नहीं है। अगर आप जल्दी एंटर करेंगे तो हो सकता है कि माइट वो फॉल्स सिग्नल दे जाए और आपका स्टॉप लॉस हिट कर जाए। सो गाइस केयरफुली ट्रेड करा करिए, ये नहीं कि मार्केट ओपन हो जाए आपने तुरंत बाय ऑर्डर लगा दिया, तुरंत सेल ऑर्डर लगा दिया और आप ट्रेड में घुस गए, आपको ये नहीं पता कि कहाँ पर बाय करना था, कहाँ स्टॉप लॉस हिट करना था। और जिस लेवल पे बाय बोला जाता है उस लेवल के ऊपर सस्टेन करे तो ही बाय करा करिए। गाइस दूसरी बात, जो पर्टिकुलर स्टॉक्स मैं आपके लिए वीडियो बना चुका हूँ कि अगर सीरीज़ में आप बाय कर सकते हैं उन पर्टिकुलर तीन स्टॉक्स को, उसको भी आप केयरफुली ट्रेड करिएगा, क्योंकि मार्केट जिस तरीके से बिहेव कर रही है मुझे नहीं लगता कि वो शायद सस्टेन करे। टेक्निकल चार्ट जिस तरीके से शो कर रहे हैं कि वहाँ से उन लेवल को महीने तक पहुँचने में मुझे लगता है कि आराम से पहुँच जाएंगे। पर गाइस वो थोड़ी बहुत हम देख सकते हैं कि वो वो हम देख सकते हैं कि वॉलेटिलिटी पर्टिकुलर इन तीनों स्टॉक्स में देखने को मिलेगी। सो आप अगर थोड़ा रिस्क ले सकते हैं तो ही इन पर्टिकुलर स्टॉक्स में ट्रेड करिएगा, वरना बिल्कुल भी मत करिएगा। और जिस लेवल पे मैंने आपको वो रिकमेंड दी थी बाय करने की, उस रिकमेंडेशन के ऊपर ही आपको बाय करना है या उस प्राइस लेवल के ऊपर ही आपको वो पर्टिकुलर स्टॉक्स को बाय करके चलना पड़ेगा, तभी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेड ये और अपना रिस्क कम कर पाएंगे। ये नहीं कि आपने मार्केट ओपन हुआ आपने तुरंत बाय कर लिया वो स्टॉक और उसके बाद आपको पता नहीं आपको करना क्या है। तो गाइस केयरफुली वीडियो को सुनिएगा कि किस लेवल से मैं उसको बाय बोल रहा हूँ, किस फिबोनाची रिट्रेसमेंट से मैं बोल रहा हूँ कि ऊपर निकले तो बाय करिए। ध्यान से देखिएगा, डिस्क्रिप्शन पे आपको बहुत से अच्छे खासे पर्टिकुलर स्टॉक्स से long term technical analysis charts के लिस्ट मिल जाएंगी, जाके उसे देखिए और आप चार्ट्स को इजीली फाइंड करना सीख जाएंगे। इसी के साथ मैं वीडियो को वाइंड अप करना चाहूँगा। और गाइज़ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके गाइज़ मेरे साथ जुड़े रहिएगा।